सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की यानी कि 3 जून के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। देखिए हमारा पहला और इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये क्या है कि अभी हाल ही में सशस्त्र सीमा बल के महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा एस एल थाउसेन को। तो अभी भारतीय पुलिस सेवा के अधिकारी हैं एस एल थाउसेन, जिनको सशस्त्र सीमा बल का नया महानिदेशक डायरेक्टर जनरल नियुक्त किया गया है। सशस्त्र सीमा बल ये भारत की नेपाल और भूटान के साथ में सीमा पर हमारी रक्षा करती है। और आपको याद होगा जो आईटीबीपी के डायरेक्टर जनरल है कौन? संजय अरोड़ा। ये अभी तक सशस्त्र सीमा बल के डायरेक्टर जनरल का अतिरिक्त प्रभार एडिशनल चार्ज संभाल रहे थे, लेकिन अब कौन बन गए हैं इसके डायरेक्टर जनरल? एस एल थाउसेन। और अगर आपसे पूछा जाए कि हमारे डेप्यूटी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर उप राष्ट्र सुरक्षा सलाहकार कौन बने थे? विक्रम मिश्री। वैसे हमारे राष्ट्र सुरक्षा सलाहकार नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर कौन है? अजित डोभाल है। बीएसएफ के डायरेक्टर जनरल बने थे पंकज कुमार सिंह और सीआईएसएफ के बने थे शील वर्धन सिंह। चलो बताओ सीआरपीएफ के कौन बने थे डायरेक्टर जनरल? कुलदीप सिंह। और एनडीआरएफ के अतुल करवाल बने थे। और असम राइफल्स के प्रमुख कौन है वर्तमान में? प्रदीप चंद्रन नायर हैं। याद रखना असम राइफल्स का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? शिलोंग में है और इसी को असम राइफल्स को ही पूर्वोत्तर का प्रहरी भी कहा जाता है। और वैसे अभी हमारे नए आर्मी चीफ बन गए कौन? मनोज पांडे। नेवल चीफ बने हैं आर हरि कुमार और एयर चीफ मार्शल बने हैं विवेक राम चौधरी। तो ये सारे नाम याद रखना इंपॉर्टेंट है। बढ़ते आगे चलिए फिर बताइए अभी किसे नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो यानी कि bureau of civil aviation security का महानिदेशक नियुक्त किया? तो आंसर होगा जुल्फिकार हसन। तो अभी वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी हैं जुल्फिकार हसन, जिनको नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो का नया महानिदेशक डायरेक्टर जनरल बनाया गया है। तो अगर बात करें नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो की, तो ये केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्रालय के तहत कार्य करता है और इसे विमान संचालन के लिए सुरक्षा संबंधी प्रोटोकॉल तैयार करने का काम सौंपा जाता है, जिसके अभी नए डायरेक्टर जनरल बन गए हैं जुल्फिकार हसन। चलो बताओ अभी नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन बने? राजीव कुमार बने हैं 25वें नंबर के। और अगर पूछे राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज के अध्यक्ष कौन बने? इकबाल सिंह लालपुरा। और एडाई के चेयरमैन बने थे देबाशीष पांडा। और पांडा से याद आएगा मनोज पांडे आर्मी चीफ बने हैं। बढ़ते आगे। अच्छा बताइए अभी जून 2022 में किसे सितारा ए पाकिस्तान पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा डैरन सैमी को। तो वेस्ट इंडीज के पूर्व कप्तान है डैरन सैमी, जिनको अभी पाकिस्तान के तीसरे सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार जिसको कहते हैं सितारा ए पाकिस्तान, इससे सम्मानित किया गया।
दरअसल पाकिस्तान में इंटरनेशनल क्रिकेट को वापस लाने में डैरन सेमी का बड़ा रोल रहा है और इसी वजह से उन्हें ये सम्मान मिला है। अच्छा, आपको याद होगा हिलाल ए पाकिस्तान, याद है पाकिस्तान ने बिल गेट्स को हिलाल ए पाकिस्तान सम्मान दिया था और बोला था क्यों हिला डाला ना, क्या हुआ अगर कोई पाकिस्तान को सम्मान नहीं देता, पाकिस्तान दूसरों को सम्मान दे दे करके खुद न्यूज में बना रहता है, वरना लोग पाकिस्तान को भूल जाएंगे ना। <laughs> खैर मजाक था, आप तो सीधा सा याद रखना, सितारा ए पाकिस्तान मिला है डैरन सेमी को, उससे पहले हिलाल ए पाकिस्तान मिला था बिल गेट्स को। चलो आप तो बताओ, अभी डेजी रॉकवेल का नाम आपने जरूर सुना होगा, कौन सा सम्मान मिला इन्हें? अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2022 का मिला है। एक्चुअली में गीतांजलि श्री को मिला है ये सम्मान, साथ में इनको भी मिला है। गीतांजलि श्री ने एक बुक लिखी थी हिंदी भाषा में, टॉम ऑफ सैंड, उसका अंग्रेजी में अनुवाद किया था डेजी रॉकवेल ने, और अभी इन दोनों को अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार मिला है। बुक का नाम क्या है? टॉम ऑफ सैंड, याद रखना। और सिंथिया रोसेंजवेग नासा की जलवायु अनुसंधान वैज्ञानिक हैं ये, अभी वर्ल्ड फूड प्राइज 2022 जीता इन्होंने। और प्रोफेसर विल्फ्रेड बुटसर्ट की बात करेंगे तो स्टॉकहोम वाटर प्राइज 2022 जीता इन्होंने, जिसको नोबेल प्राइज ऑफ वाटर भी कहा जाता है। और हाँ गाइज, अगर सेशन अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करके अपने दोस्तों के साथ में शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप में से कोई इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो आपको बता दूं, आपकी प्रैक्टिस के लिए इनकी क्विज बना करके अपलोड कर दी गई है आपके crack exam एप्लीकेशन पे, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। पीडीएफ भी आपको वहीं पे मिल जाएगी। और अगर आप में से कोई नोटिस करे और कमेंट बॉक्स में टाइप करे कि आज मैं थोड़ा अजीब तरह से बोल रहा हूँ, तो पहले ही मैं आपको बता दूँ ताकि आप कमेंट ना करो कि मेरे मुंह में बहुत सारे छाले हो रहे हैं, मेडिसिन में साथ में खा रहा हूँ, इसलिए बहुत ज़्यादा हिम्मत करके एकदम टाइट टाइट बोलने की कोशिश कर रहा हूँ, जमा जमा के। तो मैंने आपको बता दिया कारण क्या है, अभी बढ़ते आगे। फिर बताइए, अभी जून 2022 में किसने पुरुष हॉकी एशियन कप 2022 को जीत लिया है? तो आंसर होगा साउथ कोरिया ने। तो 2022 पुरुष हॉकी एशिया कप की बात कर रहे हैं, और ये इसका कौन सा संस्करण है? 11वां संस्करण है। कहाँ पे हुआ? जकार्ता, इंडोनेशिया में। किसने जीता? साउथ कोरिया ने जीता। किसे हरा के? मलेशिया को हरा के। यानी कि साउथ कोरिया ने गोल्ड जीता है, मलेशिया ने सिल्वर जीता है। और तीसरे स्थान पर रहा, यानी कि ब्रॉन्ज किसने जीता? तो भारत ने जीता है। अच्छा, साउथ कोरिया से आपको याद होगा, देखो दो प्रश्न बता रहा हूं साउथ कोरिया से, ध्यान से सुनना। एक तो अभी इसके नए प्रेसिडेंट बने थे, क्या नाम है? यून सुक योल। और अभी साउथ कोरिया पहला एशियन देश बना है नाटो साइबर डिफेंस ग्रुप को ज्वाइन करने वाला। उसके अलावा याद रखना, अभी उबेर कप जो हुआ था, जो कि महिलाओं का बैडमिंटन टूर्नामेंट होता है, उसको साउथ कोरिया ने ही जीता था चाइना को हरा करके। और थॉमस कप आप जानते ही हो, जो कि पुरुषों का बैडमिंटन टूर्नामेंट होता है, उसको भारत ने जीता इंडोनेशिया को हरा करके। किसको हराया ये भी ध्यान रखना। और टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने ब्रोंज जीता था जर्मनी को हरा करके। और हमारे जो भारतीय पुरुष हॉकी टीम के गोलकीपर हैं उनका नाम है पी आर श्रीजेश, जिनको world games athlete of the year 2021 चुना गया था। अच्छा, अभी आपको याद होगा बारहवीं राष्ट्रीय सब जूनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप जो कि मणिपुर के इम्फाल में हुई थी, उसको हरियाणा ने जीता था झारखंड को हरा करके। और अगर बात करें बारहवीं hockey India senior women's national championship जो कि भोपाल में हुई थी, उसको उड़ीसा ने जीता था कर्नाटक को हरा करके। और बारहवीं senior men's national hockey championship जो कि भोपाल में हुई थी, उसको हरियाणा ने जीता था तमिलनाडु को हरा के। और हमारे अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के अध्यक्ष कौन है? नरेंद्र बत्रा हैं। लेकिन अभी याद रखना, इन्होंने भारतीय ओलंपिक संघ के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया था। और बताओ भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम कहाँ पे बन रहा है? उड़ीसा में। उड़ीसा के राउरकेला में, जिसका नाम बिरसा मुंडा के नाम पे रखा गया है। और हॉकी इंडिया के अध्यक्ष कौन है? ज्ञानेंद्रो निगोंगबा में, जो कि खुद मणिपुर से हैं। और 2023 के जो हॉकी वर्ल्ड कप होंगे ये उड़ीसा में होंगे। और अभी कल ही तो हम लोगों ने पढ़ा था एफ I H विश्व रैंकिंग में भारतीय पुरुष हॉकी टीम ये कौन से स्थान पे रही? चौथे स्थान पे, और इसमें टॉप पे है ऑस्ट्रेलिया। महिलाओं में बात करेंगे, यानी कि भारतीय महिला हॉकी टीम छठे स्थान पे रही है और इसमें टॉप पर है नीदरलैंड की टीम। वैसे इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन का हेडक्वार्टर कहाँ है? लुजैन स्विट्जरलैंड में है। तो ये सारे पॉइंट ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। चलिए बताइए, अभी हाल ही में किस राज्य सरकार ने भौतिक स्टाम्प पेपर को समाप्त करने और ई स्टाम्प सुविधा शुरू करने का निर्णय लिया? तो आंसर होगा पंजाब ने। तो अभी पंजाब सरकार ने राज्य के राजस्व की चोरी को रोकने के उद्देश्य से राज्य में कागजी स्टाम्प पेपर को समाप्त करने का निर्णय लिया और अब अलग-अलग कीमत के स्टाम्प पेपर ई स्टाम्प के रूप में कंप्यूटर प्रिंट आउट की ओर से उपलब्ध होंगे। और पहले ये जो ई स्टाम्पिंग की सुविधा थी ना, केवल बीस हजार रुपये के ऊपर के स्टाम्प पेपरों पर ही उपलब्ध थी, पर अब ये सुविधा एक रुपये के स्टाम्प पेपर तक कर दी गई है, यानी कि सभी स्टाम्प पेपर अब ई स्टाम्प के रूप में उपलब्ध हो सकेंगे। तो इस निर्णय से सालाना करीब 35 करोड़ रुपए की बचत होगी जो स्टाम्प पेपरों की छपाई पर खर्च होते थे। अच्छा, मैं अगर पूछूं आपसे, अभी किस राज्य ने पूरी तरह पेपरलेस होने के लिए राष्ट्रीय ई विधान कार्यक्रम को लागू करने वाली देश की पहली राज्यसभा बनी थी? तो आंसर होगा नागालैंड।
और वैसे विश्व की पहली पेपरलेस सरकार कौन सी है? तो आंसर होगा दुबई सरकार। देखो, पंजाब की बात है, पंजाब की कैपिटल होती है चंडीगढ़, और चंडीगढ़ में आपको देश का सबसे ऊंचा एयर प्यूरिफिकेशन टावर भी मिलेगा। यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? भगवंत मान है और गवर्नर है बनवारी लाल पुरोहित। अभी पंजाब सरकार ने ही लोक मलिनी योजना को शुरू किया था, लोगों की शिकायतों को इसमें सुना जाएगा और उनका समाधान किया जाएगा। और पंजाब में जो मोहाली इंटरनेशनल हॉकी स्टेडियम है उसका नाम बलबीर सिंह सीनियर के नाम पर रखा जाएगा। अभी पंजाब ने जगन्नाथ रथ यात्रा को राज्य उत्सव घोषित किया था और यहाँ पे एक मिशन लाल लकीर योजना थी जिसका नाम मेरा घर मेरा नाम योजना कर दिया गया। अच्छा, पंजाब का मार्शल आर्ट क्या कहते हैं उसको? गतका। और याद रखना, पंजाब ग्लोबल कोवैक्स अलायंस में शामिल होने वाला पहला भारतीय राज्य बना था। अभी पंजाब का तेईसवां जिला बना मलेरकोटला। और यहाँ पे चलती है आशीर्वाद योजना, जिसमें सहायता राशि को इक्कीस हजार रुपये से बढ़ा के इक्यावन हजार रुपये कर दिया गया। इस योजना को पहले शगुन योजना कहते थे। इसमें क्या होता है, गरीब परिवार की बेटी की शादी में सहायता दी जाती है। और कितनी सहायता? इक्यावन हजार रुपये। याद रखना ये सारी बातें। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में किस कंपनी ने भारत का पहला रुपया आधारित क्रिप्टो रुपया इंडेक्स सी आर ई एट को लॉन्च किया? तो आंसर होगा कॉइन स्विच। तो भारत की सबसे बड़ी क्रिप्टो निवेश ऐप है कॉइन स्विच। इसने क्रिप्टो रुपया इंडेक्स सी आर ई एट को लॉन्च किया। तो रुपया आधारित क्रिप्टो बाजार के प्रदर्शन को मापने के लिए ये देश का पहला बेंचमार्क इंडेक्स है, जिसका नाम है सी आर ई एट। तो ये उन आठ क्रिप्टो परिसंपत्तियों के प्रदर्शन को ट्रैक करेगा जो भारतीय रुपये में ट्रेड किए गए क्रिप्टो के कुल बाजार पूंजीकरण का 85% से अधिक का प्रतिनिधित्व करते हैं। अच्छा, कॉइन बेस के बारे में आपने पढ़ा था अभी कुछ दिन पहले ही कि फॉर्च्यून 500 सूची में प्रवेश करने वाली ये पहली क्रिप्टो फर्म बन गई है और इस लिस्ट में वॉलमार्ट लगातार दसवें साल टॉप पे था। और अभी आपको याद होगा क्रिप्टो एनालिटिक फर्म चैनालिसिस के अनुसार ग्लोबल क्रिप्टो एडॉप्शन इंडेक्स आया, उसमें भारत 21वें स्थान पर रहा, पहले स्थान पे यूएस था। और अभी मास्टर कार्ड ने दुनिया के पहले क्रिप्टो क्रेडिट कार्ड को लॉन्च करने के लिए क्रिप्टो प्लेटफॉर्म है नेक्सो, उसके साथ समझौता किया था। और क्रिप्टो करेंसी के लेन देन पर बजट में कितने प्रतिशत टैक्स की घोषणा की गई? तो आंसर होगा तीस प्रतिशत। और बताओ, बिटकॉइन को अपनी लीगल करेंसी बनाने वाला दूसरा देश कौन सा बना? मध्य अफ्रीकी गणराज्य। पहला कौन सा था? पहला था अल सल्वाडोर। और अगर आपसे पूछे कि अभी किस देश ने दुनिया का पहला बिटकॉइन सिटी बनाने की योजना बनाई, तो भी आंसर होगा अल सल्वाडोर। अच्छा, भारत का पहला क्रिप्टो इंडेक्स आई सी फिफ्टीन को किसने लॉन्च किया था? क्रिप्टो वायर ने। तो ये सब बातें याद रखना, बढ़ते आगे।
अच्छा बताइए, जून 2022 में गजट रिव्यू द्वारा किस भारतीय शेफ को दुनिया के टॉप टेन वैश्विक शेफ में स्थान दिया गया? तो आंसर होगा विकास खन्ना। तो मिशेलिन स्टार सेलिब्रिटी शेफ हैं ये विकास खन्ना, जिनको गजट रिव्यू के द्वारा दुनिया के टॉप टेन वैश्विक शेफ में स्थान दिया गया है, जो इस प्रतिष्ठित सूची में जगह बनाने वाले एकमात्र भारतीय शेफ बन गए हैं। गजट रिव्यू ने श्री खन्ना को छठा स्थान दिया है और इस लिस्ट में सबसे ऊपर कौन है? ब्रिटिश शेफ गॉर्डन रामसे। और आपको बता दूं, मिस्टर खन्ना यानी कि विकास खन्ना, इनको दुनिया की सबसे महंगी कुक बुक बनाने के लिए भी जाना जाता है। अच्छा, अभी आईसीएमआर यानी कि Indian Council of Medical Research ने ने किसे डॉक्टर सुभाष मुखर्जी पुरस्कार से सम्मानित किया था? सतीश अडिगा को। और अभी न्यूमेरोलॉजी यानी कि अंक ज्योतिषी में पहला गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड किसने हासिल किया? जयश्री चौधरी ने। और आप जानते हो 2022 का सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार किसे मिला? विनोद शर्मा को मिला। ये नाम भी ध्यान रखेंगे आप, पढ़ते आगे। चलिए बताइए, भारत के संशोधित ध्वज संहिता के अनुसार भारतीय राष्ट्रीय ध्वज या तिरंगा अब किसकी मदद से बनाया जा सकता है? तो आंसर होगा पॉलिएस्टर। तो भारतीय राष्ट्रीय ध्वज या तिरंगा अब भारत के संशोधित ध्वज संहिता के अनुसार पॉलिएस्टर और मशीनों की मदद से बनाया जा सकता है। तभी केंद्र सरकार ने दिसंबर 2021 में ध्वज संहिता में संशोधित करते हुए कहा कि पॉलिएस्टर या मशीन से बने राष्ट्रीय ध्वज को अनुमति दे दी गई है। इससे पहले केवल कपास, रेशम, ऊन या खादी से बने हाथ से बुने हुए झंडों को ही अनुमति थी। आपको याद होगा, अभी की बात है ये 15 जनवरी 2022, जिस दिन आर्मी डे हम मनाते हैं, तो उस मौके पर खादी के कपड़े से बना दुनिया का सबसे बड़ा राष्ट्रीय ध्वज ये कहाँ पे प्रदर्शित किया गया था? जैसलमेर के लोंगेवाला में। अच्छा मुझे बताओ, भारत ने अभी आपको याद होगा 78,000 से ज्यादा राष्ट्रीय ध्वजों को एक साथ लहराने का गिनीज रिकॉर्ड बनाया था। अगर मैं पूछ लूं कहाँ पे बनाया था? बिहार में। और बताओ राष्ट्रीय सशस्त्र सेना झंडा दिवस, national armed force flag day कब मनाते हैं? 7 दिसंबर को। और अगर पूछूं मैं आपसे कि चांद पर झंडा फहराने वाला दूसरा देश कौन सा बना था? चाइना। पहला तो यूएसए ही सही। अच्छा, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट तो रह गया, भारतीय ध्वज का डिजाइन किसने दिया था? पिंगली वेंकैया ने। तो ये नाम भी ध्यान रखना, प्रश्न आता है एग्जाम में। बढ़ते आगे। अच्छा बताइए, जून 2022 में किस देश ने पादप स्वच्छता संबंधित चिंताओं के कारण भारतीय गेहूं की खेप को अनुमति देने से इनकार कर दिया? तो आंसर होगा तुर्की। तो रशिया और यूक्रेन के युद्ध की वजह से उपजे गेहूं संकट के बीच तुर्की ने भारत से आए गेहूं की खेप को लौटा दिया है। क्या कारण है? तुर्की ने कहा कि भारत के गेहूं में रुबेला वायरस पाया गया है और तुर्की ने यह फैसला ऐसे समय लिया जब गेहूं संकट बना हुआ है और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर गेहूं खरीदने के विकल्प खोजे जा रहे हैं। तो अब ये जो गेहूं का कंसाइनमेंट वाला जहाज है ये वापस तुर्की से गुजरात के कांदला बंदरगाह पहुंचेगा। देखो, तुर्की की कैपिटल होती है अंकारा, करेंसी होती है तुर्किश लीरा और प्रेसिडेंट है रेसेप तैयप एर्दोगान। अभी आपको याद होगा तुर्की के इस्तांबुल में इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन यानी कि आईबीए महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप का आयोजन हुआ था, जो बारहवां संस्करण था इसका। इसमें भारत ने तीन मेडल जीते थे, एक गोल्ड था, दो ब्रॉन्ज थे। बता सकते हो एक गोल्ड किसने जीता था? निखत जरीन ने। और इसमें टॉप पर रहा था तुर्की, पांच गोल्ड और दो ब्रॉन्ज मेडल के साथ। अच्छा, अब तो मुझे ये बताओ, भारत का पहला ग्रेन एटीएम कहाँ पे खोला गया? गुरुग्राम में। और यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने किस वर्ष को मोटे अनाज का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया था? 2023 को। और बताओ, ये प्रश्न जो मैं आप पूछ रहा हूँ ये इंपॉर्टेंट है और इसका उत्तर आप ही लोग को देना है। ध्यान से सुनो, देश का पहला अनाज आधारित इथेनॉल प्लांट ये कहाँ पे खोला गया? अब आप ही बताएंगे, हम बढ़ते आगे। अच्छा, फिर बताइए हाल ही में किसने टाइम्स बिजनेस अवार्ड 2022 को जीता? तो आंसर होगा रश्मि साहू ने। तो पूर्वी भारत के अग्रणी खाद्य ब्रांड रुचि फूड लाइन और उड़ीसा के नंबर वन मसाला कंपनी की निदेशक हैं ये रश्मि साहू, जिनको टाइम्स बिजनेस अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया। ये पुरस्कार उनको दिया है एक्टर सोनू सूद ने और उन्हें ये पुरस्कार पूर्वी भारत के अग्रणी रेडी टू ईट ब्रांड की श्रेणी में दिया गया। क्या नाम है? रश्मि साहू। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं Times person of the year 2021 ये किसे चुना गया? एलन मस्क को। और Times athlete of the year 2021 चुना गया था सिमोन बाइल्स को, ये यूएसए की जिम्नास्टिक है। अच्छा, अभी कछुओं के संरक्षण के लिए जो बेहलर टर्टल अवार्ड होता है वो किसे मिला था? डॉक्टर शैलेंद्र सिंह को। और आप लोग मुझे बताओ डॉक्टर रणदीप गुलेरिया को कौन सा पुरस्कार मिला था? और हो सकता है वीडियो मेरे थोड़ा धीरे बोलने के कारण लंबा हो जाए, आज एडजस्ट करना, क्योंकि यकीन मानिए मैं बोल रहा हूँ बहुत बड़ी बात है और वो भी स्पष्ट स्पष्ट बोलने की कोशिश कर रहा हूँ, वरना पूरे मुंह में छाले हो रहे हैं, गले तक में छाले हो रहे हैं, टॉन्सिल आप जिसे बोलते हो, न कुछ खाया जाता है न पिया जाता है। मैं जो बोल रहा हूँ ना वो सबसे स्पष्ट है मेरे लिए अभी, इससे स्पष्ट मैं बोल ही नहीं सकता हूँ। लेकिन जो हमारे पुराने स्टूडेंट्स हैं उनको तो पता है, मैं उनके लिए इतना एक्सप्लेनेशन नहीं दे रहा हूँ, लेकिन अगर कोई नए स्टूडेंट इसको देख रहे होंगे तो उनको नहीं लगे कि मैं इतना अजीब तरीके से क्यों बोल रहा हूँ, इसलिए उनके लिए बता रहा हूँ। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।
फिर अगला प्रश्न क्या है? अभी हाल ही में राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र का महानिदेशक किसे बनाया गया? राजेश गेरा को। तो अभी वरिष्ठ वैज्ञानिक है राजेश गेरा, जिनको नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर का महानिदेशक नियुक्त किया गया है। वैसे ये वर्तमान में नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर के उप महानिदेशक है, लेकिन अब ये महानिदेशक बन गए, डायरेक्टर जनरल बन गए। तो इलेक्ट्रॉनिक्स एंड आईटी मिनिस्ट्री के तहत भारत सरकार का ये एक संगठन है जिसकी स्थापना 1976 में केंद्र और राज्य सरकारों को टेक्नोलॉजी संचालित समाधान प्रदान करने के उद्देश्य से की गई थी और अब इसके महानिदेशक बन गए राजेश गेरा। अच्छा बताओ, प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार कौन बने अभी हमारे? अजय कुमार सूद। और मुख्य आर्थिक सलाहकार बने अनंत नागेश्वरन, जबकि एसोचैम के नए अध्यक्ष बने थे सुमंत सिन्हा। नाम ध्यान रखना, बढ़ते आगे। चलिए हमारा अगला प्रश्न है, अभी चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा बन गया? तो आंसर होगा महाराष्ट्र। तो देश में चीनी के सबसे बड़े उत्पादक राज्य की जगह बदल गई है। महाराष्ट्र 138 लाख टन के उत्पादन के साथ टॉप पर आ गया, जबकि 104 लाख टन चीनी उत्पादन के साथ उत्तर प्रदेश दूसरे स्थान पर चला गया। मतलब अभी तक उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर था। आपको पता है चीनी का कटोरा भारत में किसे कहा जाता है? उत्तर प्रदेश को। और पूरी दुनिया में, चलो ये प्रश्न मेरा आप ही से रहेगा, पूरी दुनिया में चीनी का कटोरा किसे कहा जाता है? अब हम बात कर लेते हैं कल के वीडियो में पूछे गए प्रश्न के उत्तर की। तो कल के वीडियो में आपसे पूछा था कि ड्रोन द्वारा इंडिया पोस्ट मेल डिलीवरी करने वाला पहला राज्य कौन सा बना, तो आंसर होगा गुजरात। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है। और एक बार फिर से आपसे रिक्वेस्ट करूं और याद दिला दूं, प्लीज़ सेशन अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा वीडियो को और अपने दोस्तों के साथ भी इसको शेयर ज़रूर कर देना एक बार। बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में और आज तो बहुत ज़्यादा लगी है। और क्विज बना ही दिया है, अच्छे से प्रैक्टिस ज़रूर कर लेना, पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी। कहाँ पे? आपके crack exam एप्लीकेशन में, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।